सब्सक्राइब कीजे डिजिटल इंडियन चैनल को और बैल आइकन दबाईए ताकि आपको मिले मेरे वीडियो की अबडेट सबसे पहले दोस्तों पिछले काफी टाइम से अगर 5000 से लेके 15000 के बीच का अगर सेग्मेंट बोलो मुवाईल का तो रेडिमी उसके नदर किंग रहा है शाओमी के जितने भी फोन आया है सबने धमाका किया है हाँ थोड़े बहुत टाइम से अगर में बात करो तो कुछ और फोन जो है वो तगड़ा कॉम्पेटिशन दे रहे हैं रेडिमी को लेकिन अब रेडिमी ले आया है Note 6 Pro जो की सक्सेसर अगर मैं बोल सकता हूँ तो Note 5 Pro का आप एक next version बोल सकते है क्या ये फोन आपको लेना चाहिए क्या आपके पास अगर Note 5 Pro है तो आपको अपग्रेड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए है अफिर Note 6 में जो Note 6 Pro जो है उसमें Note 5 Pro से क्या है अलग चीजे इस वीडियो में हम डिटेलिन बात करेंगे मेरा नाम में संदीप और चैनल का नाम है डिजिटल इंडियन ने चैनल विद वाइफेक्टर चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले अगर मैं बदलाव की बात करूंगा तो वो है एक बड़ा और ब्राइट डिस्पले जी हाँ Redmi Note 6 Pro के अंदर आपको मिलता है 6.26 इंचिस का Full HD डिस्पले जो की Full HD प्लस IPS LCD फुल स्क्रीन डिस्पले है इसके अंदर आपको 1080 x 280 का पिक्सल मिलेगा साथ में आपको मिलेगा 19 to 9 का एस्पेक्ट रेशो 86% जो है इसका Body to Screen Ratio आता है अगर protection की बात करूँ तो इस पर आपको Gorilla Glass का protection मिलता है Dimension के अगर बात करूँ तो Redmi Note 6 Pro जो है वो Redmi 5 Pro से थोड़ा सा बड़ा है अगर बात करता हूँ Screen Size की Redmi 5 Pro जो था वो 5.99 इंचिस की Full HD स्क्रीन की साथ आता था और इसका 6.26 इंचिस का है दोस्तों दूसरे अगर बदलाव की बात करो तो इसके तरह आपको मिलती है P2i Coating अगर P2i Coating का मतलब क्या होता है अगर आपको फोन के उपर हलके फुल के पानी के छीटे पढ़ते है अगर बारिश में जा रहे हैं हलकी फुल की ड्रिजलिंग हो रही है मैं हेवी रेन की बात नहीं करूँगा अगर नॉर्मल थोड़ी बारिश हो रहे है तो यह आपकी फोन का बचाव हो जाएगा कैमरे मिलते थे हैं यहां पर आपको फृंट में भी हैं ग्लाव का होना अपने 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 आप में एक अच्छी बात है तो देखते कि सेल्फी कैसी इस वे बाते हैं बाकी रिएर और फ्रंट दोनों के confirmed आपको ड्योल कम्रा मिलने वाला है तो कहीं ना कहीं ये एक Redmi Note 5 Pro का एक अपग्रेड आप मान सकते हैं कैमरे के अंदर अगले अगर बदलाव के में बात करता हूं तो इसके अधर आपको दो वेरियंट मिलते हैं जो मुझे जो चीज़े अच्छी नहीं लगी वो ये है कि ये खास अपग्रेड मुझे नहीं लगा है अगर मैं Redmi Note 5 Pro से अगर इसका comparison करता हूं क्योंकि प्रोसेसर जो है वो सेम 625 का प्रोसेसर इसंदर मिल रहा है अगर बैटरी की बात करता हूं तो बैटरी भी सेम मुझे अतनी लगबग मिल रही है लुक और बात करता हूं तो Redmi कुछ खास अपग्रेड अपनी लुक और फिल के अंदर भी नहीं कर रहा है लगबग बॉड़ी वैसे वैसे मिलती है जो notch है इसकी अगर आप यूज़ी बताऊं तो मुझे वह notch कुछ खास इसकी पसंद नहीं आई यह काफी बड़ी notch है और दिखने में इतनी attractive नहीं लगती है तो Redmi Note 5 Pro अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो मैं इस अपग्रेड को तो honestly बताऊं तो एक सही ऐसा अपग्रेड नहीं मालूँगा जो एक पूरा जेनरेशन को अपग्रेड कर लेता है मालने जिए जब किसी और ब्रैंड का जब फोन आता है और उसके अपग्रेड होता है पूरा जब करेडड के अदर बाता है ऌप इस बात का ध्यान रखी का इंडियन customers जो होते हैं काफ़ी समझदार होते हैं अगर अच्छा चेंज नहीं करते हैं तो पूरी तरही से company को नकार देते हैं क्योंकि अगर Redmi का अगर मैं comparison करता हूं जिसे Apple का भी 8 जो आया था तो 8 को कोई याद नहीं रखता है दोस्तों अभी 7 जादा बिखता है 8 के मकाबल है क्योंकि लोगों पता था कि 7 का एक तरह से अपग्रेड है 8 जो है वो अपने आपने एक नया model नहीं है तो लोगों ने 10 को accept करना start कर दिया और इस्ट और 8 को बिल्कुर reject करना start कर दिया तो ऐसे में Redmi को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि market के अंदर इतना आस तक आये हैं Redmi Note 4, Note 3, Note 5 ये एक huge successor रहा है लेकिन इस बारी मुझे लगता है कही ना कहीं मुझे थोड़ी से disappointment हुई है मैं इसको एक खास upgrade तो नहीं बोल सकता हूं तो मेरी तरफ से इस phone के लिए कुछ खास मैं अपना opinion नहीं रखता हूं अगर आपके पास Note 5 Pro है तो आप इसको नहीं खरीते तो ठीक रहेगा अगर आपका Note 5 Pro नहीं है तो Redmi Note 6 Pro के लिए आप जा सकते हैं तो यह था मेरा personal opinion इस phone के बारे में और इसे तरकी की वीडियोज अगर आपको देखने है तो दोस्तों चैनल के साथ बने रहेगा अगर आपको वीडियो ठीक लगा है तो आप चैनल को subscribe कर सकते हैं